सतगुरु के साजी निवाजे प्यारे साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. सतगुरु माता जी का शुक्राना करते हुए सतगुरु माता जी के आशीर्वाद से दासी ये विचार रखने जा रही है। आप जी ये विचार प्रवान करें, अगर कोई गलती हो जाए तो क्षमा करें। साध संगत जी कहते हैं, युगों युगों से हमारी धरती पर भक्ति की शक्ति जब ब्रह्म ज्ञानी संतों के हाथ में आई तो सारे संसार को ये सौभाग्य प्राप्त हुआ। यही भक्ति की शक्ति जब किसी अभिमानी के हाथ आई तो दुख से भरा दुर्भाग्य प्राप्त हुआ। भक्ति की शक्ति जब प्रहलाद या ध्रुव के हाथ में आई तो सौभाग्य हुआ। भक्ति की शक्ति जब रावण, कंस या हिरण्यकश्यप के हाथ में आई तो दुर्भाग्य हुआ, अर्थात मानवता पर अत्याचार हुआ। ममतामयी निरंकारी राजमाता जी अपने जीवन काल में लोगों को प्रभु भक्ति के साथ जोड़ती रही। परमात्मा के साथ नाता जोड़कर हमेशा हम अच्छी सोच रखें, यही समझाती रही। इसके साथ ही सामाजिक जीने की कला भी हमें बहुत अच्छी तरह से समझाती रही। अक्सर राजमाता जी अपने विचारों में कहते थे कि जिस घर में माँ दुखी हो उस घर से कलह क्लेश नहीं जा सकता, और जिस घर में पत्नी दुखी हो लाखों रुपया कमाने के बावजूद भी उस घर में बरकत नहीं होती। इसी बात को युग दृष्टा बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने अपने जीवन काल में हमें समझाया। मातृदेवो भव, पितृदेवो भव, आचार्य देवो भव, अतिथि देवो भव। मातृदेवो भव अर्थात माँ जैसी देवी दुनिया में नहीं, पितृदेवो भव यानी कि पिता जैसा देवता दुनिया में नहीं। इसलिए माता पिता का आदर करें। आचार्य देवो भव, गुरु जैसा कोई भी संसार में नहीं। अतिथि देवो भव, मेहमान जैसा कोई भी संसार में पूजने योग्य नहीं है। इस तरह सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने हमें समझाया कि माता पिता, गुरु और मेहमान का हमने आदर करना है, सत्कार करना है। एक बार शिमला जोन में टूर पर जब बाबा जी गए तो वहाँ एक बच्ची ने सत्संग में प्रवचन किए और अंत में एक शेर बोला, शेर बोला, कोई रोजे रखता है, कोई उपवास रखता है, जन्नत उसको नसीब होती है जो माँ बाप को अपने पास रखता है। इसलिए माता पिता की कदर करें, माता पिता का आदर करें, व परमात्मा के साथ नाता जोड़कर भक्ति करें। युग दृष्टा सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने राजमाता जी की अंतिम यात्रा के समय कहा, माँ तुझे सलाम, तेरी भक्ति को सलाम, तेरी विशालता को सलाम, तेरी समदृष्टि को सलाम, तेरे कर्तव्य पालन को सलाम, तेरे अदभ्य अस, तेरे अदभ्य साहस को सलाम, तेरे तप त्याग और बेमिसाल जीवन को सलाम। आज के युग में सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज ने भी यही पैगाम दिया कि सारे गिले शिकवे छोड़कर प्यार, नम्रता व भक्ति वाला जीवन जीते चले जाएं। हम हमेशा सभी का आदर सत्कार करें। ऐसे ही दासी एक स्टोरी शेयर करने जा रही है। कहते हैं कि नॉर्वे की विख्यात लेखिका नॉर्वे की विख्यात लेखिका सिंग्रिड अनरोट सिंग्रिड अनरोट को नोबल पुरस्कार मिला और जब उसे ये नोबल पुरस्कार मिला तो उससे पत्रकार ने पूछा कि आप उससे जिस समय उन्हें ये पुरस्कार दिए जाने की अनाउंसमेंट की गई तो उनसे भेंट करने के लिए बहुत से पत्रकार उनके घर जा पहुँचे और अपने आने की उनको खबर भी दी। वह घर के अंदर से निकली और विनम्रता के साथ बोली, इस समय रात में आप लोगों के यहाँ आने का कारण मैं समझ सकती हूँ। अभी अभी मुझे भी तार द्वारा नोबल पुरस्कार दिए जाने की सूचना मिली है, खबर मिली है, परंतु मुझे खेद है कि मैं इस समय आप लोगों से कोई बात नहीं कर सकती। क्यों भला? एक साथ पत्रकारों ने उससे पूछा। उसने कहा कि मैं अपने बच्चे को सुला रही हूँ, यह इसके सोने का समय है। मुझे पुरस्कार पाने की खुशी तो है, पर उससे भी अधिक खुशी मुझे अपने बच्चे के साथ रहने और उससे बातें करने में मिलती हैं, इसलिए मुझे माफ़ करें और आप कल सुबह आएँ। पत्रकार निराश तो ज़रूर थे, लेकिन एक माँ की खुशी और प्यार व्यक्तित्व में समाया हुआ था। प्रसंग का सार यही है कि जीवन में सफल होने के बाद अपने परिजनों को ठुकराना ठीक नहीं है।
ऐसे कई व्यक्ति होते हैं जो बड़ी बड़ी पोस्ट पा लेते हैं, लेकिन ऊंचाई छूने के बाद वे अपने बुजुर्ग माता पिता को भूल जाते हैं। तो यहाँ पर सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज हमें हर पल यही समझा रहे हैं, आज वक्त के सतगुरु यही समझा रहे हैं कि हमने अपनी जो भक्ति है वो घर से शुरू करनी है, अपने बुजुर्गों का भी ध्यान रखना है, अपने छोटों से भी प्यार करना है और अपने हम उम्र के साथ भी हमने प्यार से रहना है, मिलवर्तन की भावना से रहनी है, घर के हर एक सदस्यों की बात सुननी है। छोटों से भी अगर हमें कोई अच्छी बात मिल रही है तो हमने उसको भी पहल देनी है, इम्पोर्टेंस देनी है, उस बात को ध्यान से सुनना है और अपने कर्म में ढालना है। हमने घर में हर एक फैमिली मेम्बर की बात को इस तरह सुनना है जिस तरह हम सत्संग भवन में आकर हर एक महापुरुष की बात को ध्यान से सुनते हैं, उनका आदर मान करते हैं। जब भी वो हमें कुछ कहते हैं सेवा करने के लिए, हम भाग भाग कर सेवाएं करते हैं। इसी तरह अगर हमें घर परिवार में भी कोई मेंबर कोई सेवा के लिए बोल देता है तो हमने सतगुरु का रूप समझकर उसकी सेवा करते चले जाना है। तो इस तरह हमें सच्चे पातशाह कदम कदम पर हमें समझा रहे हैं। हमने इन बातों को मानते हुए हमने अपना जीवन यापन करना है। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज की शिक्षाएं कभी नहीं भूलेंगे तेरा एहसान, वो भोली सी सूरत, वो प्यारी मुस्कान। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज के एहसान हम कभी नहीं भुला सकते। उन्होंने निरंकार प्रभु के साथ जुड़कर हमें ज़िंदगी जीने का ढंग सिखाया। ज़िंदगी पहले वैर नफरत से भरी हुई थी, सतगुरु की कृपा हुई, निरंकार के दर्शन हुए तो समझ आई कि हर एक में निरंकार का ही वास है। इको नूर है सब दे अंदर, नर है चाहे नारी है, ब्राह्मण खत्री वैश्य हरिजन, एक दी खलकत सारी है। फिर जिंदगी ही बदल गई, जीवन में प्यार आ गया। अब हर एक को प्यार करने, हर एक का सत्कार करने का दिल करता है। अब तो भावना ऐसी बन गई है कि बिछाओ शौक से कांटे हमारी राह में, लेकिन बिछाओ शौक से कांटे कांटे हमारी राह में, लेकिन तुम्हारे हाथ जख्मी हो न देखा जाएगा हमसे, तुम्हारे हाथ जख्मी हो न देखा जाएगा हमसे।
युग दृष्टा बाबा हरदेव सिंह जी महाराज खुद प्यार के स्रोत थे, प्यार के मसीहा थे। जो भी उनके पास आता था वह उसे प्यार ही प्यार देते थे। उन्होंने समझाया, जितने भी पीर पैगंबर हुए हैं, किसी ने भी इंसान को इंसान से टकराने की शिक्षा नहीं दी। नबी ने प्यार ही सिखाया है, इसलिए हमने भी सभी से प्यार ही करना है। प्यार हिंदू का हिंदू से नहीं, ईसाई का ईसाई से नहीं, निरंकारी का निरंकारी से नहीं, बल्कि हर मानव का हर मानव से होना चाहिए। सारा संसार ही हमारा परिवार है। संसार को बदलने का तरीका प्यार से शुरू होता है और प्यार पर ही ख़त्म होता है। बाबा जी ने दीवार रही संसार की देन दुनिया को दी। उन्होंने समझाया कि दीवारें अज्ञानता की, संकीर्णता की और खुदगर्जियों की बनती हैं, इनसे वैर और ईर्ष्या बढ़ बढ़ती है। इसलिए इन दीवारों को गिराकर हमने प्यार के पुल बनाने हैं। दीवारें पहले मनों में बनती हैं, फिर बाहर बनती हैं। जब मन से दीवार गिरा दी जाती है तो बाहर की दीवार भी गिर जाती है। बाबा जी ने कहा कि प्रदूषण अंदर हो या बाहर, दोनों ही हानिकारक है। उन्होंने समझाया कि जीवन की सुंदरता मन की सुंदरता से होती है। शरीर की सुंदरता तो आंखों तक रह जाती है, मन की सुंदरता दूसरे के दिल में जगह बनाती है। हर एक से नम्रता से पेश आए, दूसरे के दिल में उतर जाएं, ना कि दिल से उतर जाए। दिल में उतर जाएं, ना कि दिल से उतर जाएं। दिल में उतरने के लिए पूरा जीवन लग जाता है, लेकिन दिल से उतरने के लिए एक पल ही काफ़ी है। उन्होंने कभी छोटे से बच्चे का दिल भी नहीं दुखाया। उनका सारा जीवन मानवता को समर्पित था। मानव कल्याण के लिए उन्होंने अपना सुख, आराम, नींद सब कुछ त्याग रखा था। एक बार प्रबंधकों ने कहा, बाबा जी आप कुछ देर अपनी कल्याण यात्राएं रोक दीजिए क्योंकि हालात सही नहीं हैं। तो बाबा जी ने कहा, जब अंधेरा घना होता है तो रोशनी की ज़रूरत भी ज़्यादा होती है। उन्होंने अपनी कल्याण यात्राएं जारी रखी और सत्य का पैगाम देते चले गए। आओ हम उनके भी जीवन से प्रेरणा लें और उनके दिखाए रास्ते पर चलकर अपना जीवन सफल करें, सुंदर बनाएं। लाखों सलाम है तेरी अजमत को, शान को, लाखों सलाम है तेरी अजमत को, तेरी शान को, दुनिया करेगी याद तेरी दास्तान को, दुनिया करेगी याद तेरी दास्तान को। सतगुरु बाबा जी कभी नहीं भूलेंगे तेरे एहसान। सच्चे पातशाह हम कभी भी आप जी के एहसान नहीं भूलेंगे। आप जी ने हमें किस तरह प्रेम, नम्रता, विशालता, सहनशीलता, प्रेमा भक्ति का पाठ पढ़ाया है और आज वक्त के सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज भी इसी तरह इस पाठ को रिपीट कर करके हमें समझा रहे हैं कि हमने अच्छी तरह से इसको लर्न करना है और अपने जीवन में डालना है। हम इन बातों को सुनते ही ना रहें, इन बातों पर हम अमल भी करें और कहते हैं कि हम सभी को सम्मान देते चले जाएं। खुद का मान अगर चाहो तो औरों का सम्मान करो, दूजे को आगे करना है हरदम इसका ध्यान करो। फिर देखो तुम यहाँ वहाँ दुनिया में पूजे जाओगे, फिर देखो तुम यहाँ वहाँ दुनिया में पूजे जाओगे, अच्छे भी कहलाओगे और सारी खुशियाँ भी पाओगे। गुरमत वाले कर्म करें हम, मरे हम मर्यादा भी याद करें। गुरमत वाले कर्म करें हम, मर्यादा भी याद रहे। सतगुरु ही करता धरता है, इससे ही फरियाद करें। सतगुरु ही करता धरता है, इससे ही फरियाद करें। जो अनुशासन में रहते हैं सतगुरु उन पर नाज करे। जो अनुशासन में रहते हैं सतगुरु उन पर नाज करें। मन भी निर्मल रहे हमेशा, जतन दिलों पर राज करे। मन भी निर्मल रहे हमेशा, जतन दिलों पर राज करे। यहाँ पर भी हमें समझाया गया है कि हमने मर्यादा और अनुशासन में रहकर भक्ति करते जाना है और सतगुरु को रिझाना है। दासी सभी के लिए सतगुरु माता जी से यही अरदास करती है, सच्चे पातशाह जो आप जी हमें कदम कदम पर शिक्षाएं दे रहे हैं, हम इन शिक्षाओं को उम्र भर अंतिम श्वास तक अपने जीवन में कर्म रूप में निभाते चले जाएं। और दासी सबके भले की कामना के लिए सिमरन करवाएगी, सभी ने मिलकर सिमरन में साथ देना है। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए सतगुरु माता सुदीक्षा Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरुबचन अवतार की जय। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.